किसान भाइयों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सरसों की अधिक उपज कैसे लें। पहले मैं आपको बताऊँगा कि इसका क्या महत्व है और इसका क्या देश के हित में फ़ायदा है। सरसों के तेल का उपयोग उत्तर भारत में खाने के लिए किया जाता है। कभी-कभी इसकी बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए दूसरे देशों से आयात भी करना पड़ता है, जिससे सरकारी विदेशी मुद्रा अधिक मात्रा में खर्च करनी पड़ती है। सरसों की खेती में तकनीकी एवं वैज्ञानिक जानकारी से हम इस फसल की उपज को बढ़ा सकते हैं और अपने देश की आवश्यकता को पूरा करने के साथ दूसरे देशों को जाने वाली विदेशी मुद्रा की बचत भी कर सकते हैं। सरसों की बुआई खेत की मिट्टी को भुरभुरा बनाकर की जाती है। इसकी बुआई 15 अक्टूबर के पहले करने से उत्तर भारत में सरसों के माहू कीट के आक्रमण से बचाया जा सकता है। सात से दस दिन के अंदर ही बीजों का जमा हो जाता है। सरसों में एक हल्की सिंचाई की आवश्यकता होती है। इस फसल में लागत कम लगती है और यह कैश फसल के रूप में ली जाती है, जिससे बाजार में शीघ्र पैसा मिल जाता है। सरसों में मुख्य रूप से तीन तरह के कीट उत्तर भारत में लगते हैं, जिससे फसलों को काफ़ी नुकसान होता है। बुआई के 30-40 दिन के अंदर पौधों को निकालकर लाइन से लाइन की दूरी करीब 30 सेंटीमीटर और पौध से पौध की दूरी 15 सेंटीमीटर कर लेनी चाहिए। अन्य पौधों और खरपतवार को खेत से निकाल देना चाहिए। इस समय ही जब तीन चार पत्तियाँ निकली होती हैं तो पत्ती छेदक काला कीट जो हाइमनोप्टेरा आर्डर का होता है, जिसे अंग्रेजी में मस्टर्ड सॉफ्लाई कहते हैं और इसका वैज्ञानिक नाम एथेलिया प्रॉक्सिमा है, का आक्रमण होता है। पत्तियों में छेद बनाकर इसकी सूंडी फसल को नष्ट करती है। दूसरा महत्वपूर्ण कीट जो सरसों में लगता है वह सरसों के माहू कीट के नाम से जाना जाता है और यह हेमिप्टेरा आर्डर का होता है, जिसको अंग्रेजी में मस्टर्ड एफिड कहते हैं और इसका वैज्ञानिक नाम लाइपाफिस इरिस्माई के नाम से जाना जाता है।
यह कीट हजारों की संख्या में पौधों की शाखाओं और पत्तों एवं पूरे पौधे पर आक्रमण करता है। यह पौधे के मुलायम भागों से रस चूसता है। फलियों से रस चूसकर बीज को हल्का एवं बिना तेल का कर देता है। यदि आप 15 अक्टूबर के पहले सरसों की बुआई करते हैं तो यह कीट बहुधा कम लगता है। सरसों का तीसरा एवं भयंकर कीट फसल को काटने के बाद खलिहान में लगता है। यह सरसों की फली चूसक कीट के नाम से जाना जाता है, जिसको अंग्रेजी में पेंटेड बग कहा जाता है। यह हेमिप्टेरा आर्डर का एक कीट है, जिसको वैज्ञानिक लोग बगराडा क्रूसीफेरम के नाम से जानते हैं। यदि सरसों की फसल उचित समय पर और ज़्यादा दिन के लिए खलिहान में छोड़ देते हैं तो यह कीट भारी संख्या में आक्रमण करता है और आपके कटे हुए जो कटाई आप किए हुए हैं उस फसल को नुकसान पहुंचाता है। सरसों के खेती करने की तकनीकी एवं वैज्ञानिक विधियां तो अधिकतर लोग कुछ न कुछ जानते हैं, लेकिन हम यहाँ उन विशेष मुख्य बातों को बताएंगे जिससे आप अधिक उपज ले सकते हैं। सरसों की अधिक उपज लेने के लिए मिलवा फसल के रूप में इसकी खेती नहीं करनी चाहिए। यदि गेहूं या किसी अन्य फसल के खेत में ही बुआई करना है तो खेत के एक हिस्से में ही अलग से इसकी बुआई करें। सरसों की बुआई एवं कटाई रबी की फसलों से पहले ही की जाती है। माहू कीट के आक्रमण को कम करने के लिए सरसों की बुआई उत्तर भारत में निश्चित रूप से 15 अक्टूबर के पहले करें। सरसों की माहू कीट उन्नतशील माहू प्रतिरोधी जातियों की बुआई करनी चाहिए। यदि पत्ती छेदक वाला कीट लगा हो तो नीम युक्त किसी कीटनाशक का छिड़काव करना चाहिए। सरसों की खेती में जो संश्लेषित कीटनाशक हैं उनका उपयोग बहुत कम करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा वानस्पतिक कीटनाशकों का उपयोग करना चाहिए और सस्य विधियों में परिवर्तन करके खेती करनी चाहिए जिससे कि कीटों का आक्रमण न हो पाए। सरसों के खेत में पर्याप्त नमी न हो तो एक हल्की छिड़काव विधि से सिंचाई निराई गुड़ाई करने के बाद की जाती है। यदि किसी खेत में रबी में प्रत्येक वर्ष ज़्यादा खरपतवार आते हैं तो उसमें सरसों की खेती यदि आप करें तो खरपतवार का नियंत्रण भी हो जाता है। जिस खेत में सरसों बोया जाता है उसमें खरपतवार बहुत कम आते हैं। इसका कारण यह है कि सरसों के पौधों के जड़ों से एक रसायन निकलता है जो एलोपैथिक रसायन के नाम से जाना जाता है, और वह अन्य पौधों को जो खरपतवार के पौधे हैं उनको जो है नष्ट करता है। दूसरा यह कि सूर्य का प्रकाश जो है सरसों के पौधों के बीच में नहीं आ पाता है ज़मीन पर, अतः खरपतवार जो है उसके साथ जम नहीं पाते हैं। खरपतवार को नष्ट करने के लिए किसी हर्बिसाइड का प्रयोग करना उचित नहीं होगा, बल्कि निकाई गुड़ाई ही अच्छे प्रकार से कर देना चाहिए। सरसों के माहू कीट से फसल को अत्यधिक नुकसान होता है। माहू कीट फसल के कटाई के एक माह पूर्व ही लगता है, अतः इस समय रासायनिक दवाओं का छिड़काव बिल्कुल सुरक्षित नहीं होता। सरसों के माहू कीट की सस्य विधियों द्वारा प्रबंधन के लिए मैं आपसे पहले ही बता चुका हूं और आपको एक जानकारी देना चाहूँगा कि लखनऊ के केंद्रीय औषधि एवं सगंध पौधा संस्थान सीमैप में सरसों के माहू कीट को नियंत्रित करने के लिए एक सफल प्रयोग किया गया है, जिसमें सरसों के खेत में यदि चारों तरफ से या एक से दो मीटर की दूरी पर सौंफ की पौध को लगाया जाए तो इससे माहू कीट का आक्रमण सरसों में बहुत कम होता है। सरसों की कटाई के समय यह ध्यान रखें कि फलियां ज़्यादा न पक जाएं। हल्के पीले रंग की फलियों के होने पर ही फसल की कटाई करके तीन चार दिन तक किसी साफ जगह पर मड़ाई के लिए रख दें। सरसों के डंठल को सूखने पर डंडे से फली को पीटकर सरसों के बीज को पहले अलग कर लेते हैं। ज़्यादा दिन तक सरसों को खलिहान में रखने पर पेंटेड बग, बग्राडा क्रूसीफेरम का प्रकोप होता है। इससे बीज हल्का हो जाता है और इस बीज के हल्के होने से उसमें तेल की मात्रा नहीं रह रह जाती है और बीज न तेल के लिए ही अच्छा होता है और न बोने के काम लायक होता है। अतः किसान भाइयों, आपसे अनुरोध है कि जब फसल आप सरसों की काट लें तो खलिहान में जितना शीघ्र हो उतना उसको निकालें। बस ये ध्यान रखें कि जो फलियां हैं वो पूरी सूख जाएं।
बीज को अच्छी तरह से सुखाकर और साफ कर जूट के बोरे में ही भंडारण अच्छा माना जाता है, क्योंकि उसमें से हवा निकलती रहती है। प्लास्टिक के बोरों में तुरंत रखने पर हो सकता है कि नमी ज़्यादा होने पर नुकसान भी हो। पाँच से दस परसेंट तक सरसों की उपज में वृद्धि की जा सकती है। सरसों की विभिन्न प्रकार के कीटरोधी और विशेष तकनीकी जानकारी के लिए आपसे मैं यह अनुरोध करूँगा कि आप भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर राजस्थान को संपर्क कर सकते हैं। उन्नतशील प्रजातियों को प्राप्त करने के लिए भी किसी प्रबंधन संबंधित समस्या समाधान हेतु भी अपने क्षेत्र के कृषि विज्ञान केंद्र, कृषि संस्थान, कृषि विश्वविद्यालय, जिला कृषि अधिकारी एवं जिला फसल सुरक्षा अधिकारी को भी संपर्क करके आवश्यक जानकारी ले सकते हैं। यदि आपको उपयोगी नई जानकारी सरसों की फसल की उपज अधिक लेने के लिए मिली है तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो को सब्सक्राइब करें, जिससे हम आपको नई-नई फसल की विधियों और एग्रीकल्चर की टेक्नोलॉजी के बारे में अन्य संस्थानों द्वारा शोध किए गए कार्यों को मैं आप तक पहुंचा सकूं।